हेलो फ्रेंड्स, सोशल साइंस की अपने लास्ट वीडियो में हमने अकबर के बारे में पढ़ा था। हम अपने आज के वीडियो में जहांगीर के बारे में पढ़ेंगे और शाहजहां के बारे में पढ़ेंगे। तो शुरुआत करते हैं जहांगीर से। तो जहांगीर का जो शासन का टाइम पीरियड था वो था 1605 ईस्वी से लेकर 1627 ईस्वी तक। ठीक है, इस टाइम पीरियड में इन्होंने शासन किया है। इनका जन्म कहाँ हुआ? तो पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में फतेहपुर सीकरी में इनका जन्म हुआ था, जो कि आगरा के पास है। ठीक है, पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में। बचपन का नाम इनका सलीम था। अगर आपने सलीम अनारकली का नाम सुना होगा तो सलीम यही थे वो। ठीक है, तो सलीम इनके बचपन का नाम था। माता पिता की अगर हम बात करें तो माता का नाम था इनका मरियम उज़ जमानी और पिता का नाम था अकबर। ठीक है, माता का नाम क्या है? तो मरियम उज़ जमानी जो है वो माता का नाम है और पिता का नाम है अकबर। पत्नियों की बात करें तो पत्नियां काफ़ी होती हैं, लेकिन जो फेमस पत्नियां थीं इनकी वो थी नूर जहां और जगत गोसाई। ठीक है, जगत गोसाई से ही शाहजहां का जन्म हुआ था, ये भी चीज़ याद रखना, पहली पत्नी थी ये। समाधि की अगर हम बात करें तो इनकी समाधि लाहौर में बनी हुई है, जो कि पाकिस्तान में प्रेजेंट में। राज्याभिषेक की अगर हम बात करें तो 1605 ईस्वी में आगरा में इनका राज्याभिषेक हुआ था। आत्मकथा इनकी कौन सी है? तो तुजुक जहांगीरी जो है वो इनकी आत्मकथा है। जैसे तुजुक और बाबरी जो है वो बाबर की आत्मकथा है, वैसी आत्मकथा इनकी कौन सी है? तो तुजुक जहांगीरी है। अब इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जान लेते हैं। जहांगीर ने अब्दुल रहीम खान खाना से तुर्की एवं फारसी भाषाओं का ज्ञान प्राप्त किया। अकबर की मृत्यु के बाद सलीम का राज्याभिषेक नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर के नाम से हुआ। ठीक है, तो आपको पता कि अकबर के जो नवरत्न थे उन्हीं में आते थे अब्दुल रहीम खान खाना। तो इन्हीं से इन्होंने क्या किया था, तुर्की और फारसी भाषा का ज्ञान प्राप्त किया था। और जब अकबर की मृत्यु हो गई उसके बाद सलीम का जो राज्याभिषेक था वो किस नाम से हुआ? तो नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर के नाम से इनका राज्याभिषेक हुआ। अकबर ने इनका नाम सलीम क्यों रखा था ये चीज़ भी याद रखना कि सलीम के अकबर के क्या हुआ था कि पुत्र नहीं हो रहे थे, पुत्र होते थे या मर जाता था, कुछ भी होता था, तो कुछ इसने मन्नत वगैरह मांगी होगी, उसके आधार पर इसने क्या किया था कि अपने पुत्र का नाम सूफी संत शेख सलीम चिश्ती के नाम पर रखा था। ठीक है, तो शेख चलीम सलीम चिश्ती थे, इन्हीं के नाम पर अपने बेटे का नाम सलीम रख दिया था इन्होंने। इन्होंने कई उपयोगी सुधार किए। ठीक है, जो जहांगीर थे इन्होंने कई उपयोगी सुधार किए। आँख, कान, हाथ काटने की सज़ा रद्द की और नशे वाली वस्तुएं बंद कर दी। ठीक है, पहले क्या होता था, जैसे अरब के देशों में होता है आज भी कि अगर कोई चोरी करता है तो उसका हाथ काट देते हैं, कहीं कुछ काट देते हैं। तो ऐसे ही था कि इसने क्या किए, पहले भी ऐसे ही चलता था जब मुगल काल चल रहा था कि अगर कोई गलती करता है तो उसका कुछ ना कुछ काट देते थे, जैसे हाथ काट दिया, कान काट दिया, हाथ नाक काट दी। ठीक है, तो ये सारी सजाएं इसने बंद कर दी। नशे वाली जितनी भी वस्तुएं थी वो सारी चीज़ें बंद कर दी इसने। और इसने क्या किया कि आगरा के किले शाहबुर्ज तथा यमुना तट पर मौजूद पत्थर के खंभे से एक सोने की जंजीर बंधवाई थी। ठीक है, जंजीर एक बंधवा दी थी जिसे हम लोग न्याय की जंजीर कहते थे। इसमें साठ घंटियाँ थी और इसका कहना था कि अगर किसी को भी न्याय चाहिए तो वो इस घंटी को कभी भी बजा सकता है। ठीक है, कभी भी किसी भी समय बजा सकता है, उसे न्याय मिलेगा। ठीक है, तो इसने यह बनाया था, इसलिए इसे न्याय प्रिय राजा माना जाता था, शासक माना जाता था। ठीक है, लेकिन देखा जाए तो ये कट्टर भी काफ़ी था। जहांगीर ने अपने बेटे खुसरो के साथ बर्बरता से पेश आए तथा अपने खिलाफ बगावत करने के लिए खुसरो की आंखें फोड़ दी, पर बाद में उसका इलाज भी कराया पर उसकी रोशनी कभी नहीं आई। ठीक है, तो उसने क्या किया था, खुसरो इसका पुत्र था।
जहांगीर भी इसका पुत्र था जिसे खुर्रम कहते थे, और खुसरो भी इसका पुत्र था। तो लेकिन खुसरो ने क्या किया, इसके खिलाफ बगावत कर दी। अब बगावत कर दी तो उसके बाद इसने क्या किया, उसे पहले खुसरो को हराया, उसके बाद उसे पकड़ के उसकी आंखें फोड़ दी, ठीक है, दोनों आंखें फोड़ दी। उसका फिर पता नहीं थोड़ा सा दया आ गई तो इसलिए उसका इलाज कराया, लेकिन उसकी रोशनी कभी नहीं आई आंखों की, क्योंकि पहले इतने अच्छे डॉक्टर कहाँ थे। फिर जहांगीर ने कई विवाह किए। शेर अफगान की विधवा नूर जहां से किया गया विवाह प्रमुख था। इसके बचपन का नाम मेहरुनिसा था। इसकी बुद्धि तथा सुंदरता के कारण जहांगीर ने इसे नूर जहां की उपाधि दी थी। सबसे फेमस पत्नी थी इसकी नूर जहां, ठीक है। और ये एक विधवा थी, ये चीज़ याद रखना। इसके बचपन का नाम था मेहरुनिसा, ठीक है, इसके बचपन का नाम था मेहरुनिसा। और ये किसकी विधवा थी, तो शेर अफगान की विधवा थी ये नूर जहां, ठीक है। और इनके बचपन का नाम था मेहरुनिसा, लेकिन ये बहुत ज़्यादा बुद्धिमान थी और सुंदर भी काफ़ी थी, इसलिए इन्हें नूर जहां की उपाधि दी गई थी। और इतनी दिमाग वाली थी ये कि पूरा राजकाज ये खुद ही चला रही थी, ठीक है। खाली नाम से जहांगीर रह गए थे, लेकिन सब कुछ जो भी था सब कुछ यही देख रही थी, मैनेजमेंट का काम। जहांगीर को मदिरापान की आदत थी, यही आदत उसके पतन का कारण बनी। 1627 ईस्वी में लाहौर में इसकी मृत्यु हुई और इसे यहीं दफनाया गया, ठीक है। तो ये मदिरापान काफ़ी पीते थे, कई कई जगह लिखा कि इन्हें दमा के कारण इनकी मृत्यु हुई, ठीक है। तो मदिरापान या दमा कुछ भी आ जाए लिख देना कि जहांगीर को मदिरापान की आदत थी, यही आदत इनके पतन का कारण बनी और सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में लाहौर में इनकी मृत्यु हुई, यहीं पर इन्हें दफना दिया गया। जहांगीर के समय मुगल चित्रकला अपने चरम उत्कर्ष पर थी, ठीक है। अगर बात करें कि सबसे अच्छी चित्रकला किस समय थी, मुगल काल में चित्रकला किसके शासनकाल में अपने चरम पर थी, तो जहांगीर के समय में, ठीक है। अगर स्थापत्य कला आता है तो वो शाहजहां के समय में थी। चित्रकला की अगर बात आती है तो जहांगीर थे, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। तो जहांगीर के समय जो मुगल चित्रकला थी वो अपने चरमोत्कर्ष पर थी। इसके पांच पुत्र थे। अगर जहांगीर की बात करें तो इसके पांच पुत्र थे, जिसमें खुसरो थे, खुर्रम थे, परवेज थे, सहरयार थे और जहांदार थे, ठीक है। ये पांच पुत्र हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा फेमस कौन से हैं, तो खुसरो, खुर्रम और परवेज, यही फेमस है। खुर्रम जो है वही शाहजहाँ है, ये भी चीज़ याद रखना। जहांगीर के मकबरे का निर्माण नूरजहां ने करवाया था, ठीक है। तो जहांगीर का मकबरा जो है इसका निर्माण किसने कराया, तो नूरजहां जो इनकी पत्नी थी इन्होंने करवाया था। 1605 ईस्वी में जहांगीर के बड़े बेटे खुसरो का बगावत में साथ देने के लिए जहांगीर ने सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव को फांसी पर चढ़ा दिया था। हुआ कुछ ऐसा था कि खुसरो मदद के लिए गए थे अर्जुन देव के पास, ठीक है, जो पांचवें गुरु थे सिखों के, तो इन्होंने पता नहीं मदद कर दी या कुछ रुपए वगैरह इन्हें दे दिए, जिससे ये काफ़ी चढ़ गए जहांगीर। और इन्होंने क्या किया, उनकी बात सुन भी ली लेकिन फिर भी उस पर कुछ अमल नहीं किया और इन्हें फांसी पर चढ़ा दिया, ठीक है। तो सिखों के जो पांचवें गुरु थे अर्जुन देव, ये चीज़ याद रखना, कई बार क्वेश्चन में आता है, बड़े बड़े एग्जाम्स में ये पूछा जाता है कि जहांगीर ने किस और किस नंबर के जो सिख के गुरु थे उनको फांसी पर चढ़ा दिया था, तो पांचवें गुरु थे अर्जुन देव, इनको फांसी पर चढ़ा दिया था, ठीक है।
फिर नेक्स्ट है कि मुगल काल में गुलाब से इत्र निकालने की तकनीक का आविष्कार नूरजहां की माँ असमत बेगम ने किया था। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे पहले गुलाब से इत्र निकालने की जो तकनीकी थी इसका विकास किसने किया था? तो नूरजहां की माँ थी असमत बेगम, इन्होंने ही सबसे पहले गुलाब से इत्र निकालने की तकनीकी का विकास किया था। ठीक है, तो ये तो हो गया सारा जहांगीर के बारे में। अब हम पढ़ते हैं शाहजहां के बारे में। ठीक है, तो शाहजहां का नाम तो आप अच्छे से सुने हैं। तो शाहजहां जो थे वो पाँचवें मुगल बादशाह थे। अगर नंबर से देखें तो पाँचवें नंबर के मुगल बादशाह थे शाहजहां। ठीक है, इनका जन्म हुआ था पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में, कहाँ पर? तो लाहौर, पाकिस्तान में। ठीक है, लाहौर जो पाकिस्तान में है वहाँ पर इनका जन्म हुआ था पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में। इनके बचपन का नाम था खुर्रम। माता पिता की अगर बात करें तो माता का नाम था इनका जगत गोसाई और पिता का नाम था जहांगीर। ठीक है, अगर पत्नियों की बात करें तो टोटल तेरह पत्नी थी इनकी। ठीक है, सबसे फेमस कौन सी थी? तो मुमताज़ बेगम जो थी वो सबसे फेमस थी, इनके नाम पर इन्होंने ताजमहल बनवा दिया था। ठीक है, जोधपुर के शासक मोटा राजा उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई के गर्भ से 5 जनवरी पंद्रह सौ बानवे को खुर्रम यानी कि शाहजहां का जन्म लाहौर में हुआ। 1612 ईस्वी में खुर्रम का विवाह आसफ खां की पुत्री अर्जुमंद बानो बेगम से हुआ, जिसे इसने मालिका ए जमानी की उपाधि प्रदान की। ठीक है, इन्हीं को कहते हैं मुमताज महल। सोलह सौ इकतीस ईस्वी में प्रसव पीड़ा के कारण इनकी मृत्यु हो गई। इन्हीं मुमताज महल की याद में आगरा में इनकी कब्र के ऊपर ताजमहल बनाया गया। ताजमहल का निर्माण करने वाला मुख्य स्थापत्य कलाकार उस्ताद अहमद लाहौरी था। ये क्वेश्चन पूछा जाता है एक नंबर में कि ताजमहल का निर्माण करने वाले प्रमुख जो कलाकार कौन थे या स्थापत्य कलाकार कौन थे, तो इस उस्ताद अहमद लाहौरी थे। ठीक है, मयूर सिंहासन का निर्माण शाहजहां नहीं करवाया था। एक सिंहासन था जिसे हम लोग मयूर सिंहासन कहते हैं, इसका निर्माण बहुत अच्छा लगता था देखने में ये। ठीक है, इसका निर्माण कराया था शाहजहां ने और इसकी खासियत ये थी कि इसमें कोहिनूर हीरा लगा हुआ था। ठीक है, किसी ने शाहजहां को दिया था कोहिनूर हीरा, तो वही इसने इसमें लगवा दिया था। और कोहिनूर हीरे की कहानी ऐसी है कि वो जिसके पास भी गया उसे उसने बर्बाद कर दिया है। ठीक है, उसकी ज़िंदगी है वो बेकार हो गई, मतलब बर्बाद हो गया पूरी तरीके से। तो जब इसके पास भी आया था तो इसकी भी ज़िंदगी आपको पता कि औरंगजेब ने पूरी बर्बाद कर दी थी। इसके जीवन के जो लास्ट के आखिरी आठ साल थे इसने कैद में ही निभाए। ठीक है, कैद में ही बना रहा है ये। तो जिसके पास भी कोहिनूर हीरा रहा वो बर्बाद हो गया पूरी तरह। शाहजहां के चार पुत्र थे औरंगजेब, दारा शिकोह, शाह शुजा, मुराद बख्श और एक पुत्री थी जिनका नाम था जहां आरा। तो ताजमहल को क्या कहते हैं? तो प्रेम की बिल्डिंग कहते हैं या इमारत कह सकते हैं आप। तो शाहजहां ने कितने विवाह किए थे? तो तेरह विवाह किए थे। सबसे ज़्यादा जिसमें ये प्रेम करता था मुमताज़ महल से, जिसकी मृत्यु कैसे हुई थी? तो प्रसव की वजह से हुई थी। और आपको एक चीज़ नहीं पता होगी, लेकिन इनकी जो पुत्री है जहाँ आरा, ठीक है, तो इसने क्या किया था कि जब मुमताज़ महल मर गई उसके बाद जहाँ आरा से इसने शादी कर ली थी। ठीक है, निकाह कर लिया। क्यों किया था? क्योंकि ये बिल्कुल मुमताज़ महल जैसी दिखती थी, इसलिए इसने क्या किया, जहाँ आरा से विवाह कर लिया। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा प्रेमी टाइप का था ये। फिर है कि दारा शिकोह शाहजहाँ का ज्येष्ठ पुत्र एवं औरंगजेब का बड़ा भाई था। ठीक है, अब जो इनके पुत्र हैं इसमें दारा शिकोह जो है वो सबसे बड़ा है, इसलिए जो सबसे बड़ा होता है वो जल्दी प्यारा होता है घर में सभी का। तो जो शाहजहाँ का सबसे प्यारा पुत्र था वो था दारा शिकोह। दारा शिकोह जो था वो बहुत विद्वान टाइप का था, काफ़ी होशियार था और उदार टाइप का था, ठीक है, सबके लिए बराबर था, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो चाहे किसी और धर्म के हो, सभी के लिए उदार था। इसने मुस्लिम धर्मों के साथ साथ हिंदू ग्रंथों को भी बहुत अच्छे से अध्ययन किया था, ठीक है, हिंदू ग्रंथ इसने काफ़ी अच्छे से पढ़े लिखे थे, इसलिए काफ़ी उदार था ये। शाहजहाँ के पुत्रों के बीच उत्तराधिकार का युद्ध पंद्रह सोलह सौ सत्तावन ईस्वी को शुरू हुआ। 18 जून सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी को औरंगजेब ने शाहजहाँ को बंदी बना लिया। अब हुआ क्या कि जो तीन पुत्र थे इनके, वैसे तो चार पुत्र थे, लेकिन औरंगजेब, दारा शिकोह और शाहशुजा के बीच में जो युद्ध वगैरह हुआ, <clears throat> ठीक है, कि उत्तराधिकार किसे मिलेगा, क्योंकि सबसे जो प्रिय पुत्र था वो दारा शिकोह था शाहजहाँ का, तो औरंगजेब को ये लगता है कि दारा शिकोह को ये गद्दी सौंप देगा और फिर ये राजा बन जाएगा, ये शासक बन जाएगा, ठीक है। तो औरंगजेब को ये चीज़ पसंद नहीं थी, इस बात को लेकर फिर युद्ध हुआ इन दोनों सभी के बीच में उत्तराधिकार के लिए। और फिर 18 जून सोलह सौ अट्ठावन को क्या हुआ, औरंगजेब ने क्या किया, शाहजहाँ को बंदी बना लिया, क्योंकि सबसे ज़्यादा शक्तिशाली औरंगजेब था इनमें। अब दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच में जो युद्ध हुए उनके बारे में देख लेते हैं। तो पहला युद्ध हुआ था धर्मत का युद्ध कहलाता है, ठीक है, ये हुआ था 25 अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन को, जिसे हम लोग धर्मत का युद्ध कहते हैं। उसके बाद फिर दूसरा जो युद्ध हुआ वो हुआ सामूगढ़ का युद्ध, ये हुआ था सोलह सौ अट्ठावन में, 8 जून सोलह सौ अट्ठावन को, ये भी दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच में ही हुआ था। फिर तीसरा हुआ देवराई की घाटी का युद्ध, ठीक है, ये भी इन्हीं के बीच में हुआ था। 12 से 14 अप्रैल सोलह सौ उनसठ को इस युद्ध में दारा के पराजित होने तथा इस्लाम धर्म की अवहेलना करने के अपराध में 30 अगस्त सोलह सौ उनसठ को इसकी हत्या कर दी गई, ठीक है। तो इसे मार दिया गया, कहा और ये कहा गया कि इसने इस्लाम धर्म की अवहेलना की थी, ठीक है। तो ये कहकर सबके सामने से मारा गया, उसका फिर इसका गला काट के किसे भेज दिया गया, जो कैद में थे शाहजहाँ, ठीक है। औरंगजेब ने क्या किया, इसका गला काट के एक गिफ्ट बनाया, ठीक है, गिफ्ट पैक करके किसे भेज दिया, अपने पिता के पास भेज दिया, शाहजहाँ के पास जो कैद में थे उस समय, ठीक है। उन्होंने सोचा कि पहली बार कुछ भेजा है बेटे ने, लगता है धीरे धीरे बदल रहा है, और जैसे उसने खोला तो उसमें दारा शिकोह का सिर रखा था, तो सोच ही सकते हैं कैसा लगा होगा उसे। फिर नेक्स्ट है कि शाहजहाँ के कैदी जीवन के आठवें वर्ष यानी कि सोलह सौ छियासठ ईस्वी में चौहत्तर वर्ष की अवस्था में उनकी मृत्यु हो गई, ठीक है। जब शाहजहाँ चौहत्तर वर्ष के हो गए थे सोलह सौ छियासठ ईस्वी में, तब इनकी वहीं कैद में ही इनकी मृत्यु हो गई थी। शाहजहाँ ने मुगल राजधानी आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की थी, ठीक है। जो राजधानी थी मुगलों की पहले आगरा थी, लेकिन इसने क्या किया था, आगरा से ट्रांसफर कर दी थी कहाँ, दिल्ली के लिए। शाहजहाँ ने बलबन द्वारा बनाई गई सिजदा प्रथा का अंत कर दिया, ठीक है। जो सिजदा प्रथा जो चल रही थी, जो बलबन ने शुरू की थी, जिसमें नहीं आपको पता कि आपने मूवीज़ वगैरह में देखा होगा कि पैरों को चूमते वगैरह थे, फिर सिर वगैरह लगाते थे, मतलब बहुत झुक झुक के एकदम <clears throat> बहुत ज़्यादा आदर करना पड़ता था। तो यही प्रथा कहलाती थी सिजदा वगैरह, सिजदा और पैबोस प्रथा। तो इसका अंत कर दिया था शाहजहाँ ने, ठीक है। फिर शाहजहाँ के समय में दक्कन का जो गवर्नर था वो औरंगजेब था। ये चीज़ भी याद रखना कि औरंगजेब उस समय कहाँ का गवर्नर था जब शाहजहाँ शासन कर रहे थे, तो उस समय ये औरंगजेब जो था वो दक्कन का गवर्नर था। शाहजहाँ ने किन चीज़ों का निर्माण किया, तो मोती मस्जिद का नाम आपने सुना होगा, ताजमहल तो आप जानते ही हैं। दिल्ली में जो जामा मस्जिद है, जो भारत की सबसे बड़ी मस्जिद कही जाती है, तो उसका निर्माण भी शाहजहाँ ने कराया था। दिल्ली का जो लाल किला है, इसका भी निर्माण किसने कराया था? तो शाहजहाँ ने कराया था, ठीक है। लेकिन दिल्ली का लाल किला, आगरा का नहीं, दिल्ली के लाल किला का निर्माण किसने कराया? तो शाहजहाँ ने कराया, ठीक है। तो इतनी चीज़ों का इनके निर्माण कराए थे इन्होंने। फिर है कि ताजमहल का निर्माण कब शुरू हुआ था? तो 1632 ईस्वी में ताजमहल का निर्माण शुरू हुआ था। ताजमहल के निर्माण में कितना समय लगा था? तो 20 वर्ष का समय लगा था, ठीक है। 1632 से शुरू हुआ था और बावन के आसपास खत्म हुआ था जाके, ठीक है। और खासियत ये है, क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि शाहजहाँ द्वारा बनाई गई कौन सी इमारत ऐसी थी या कौन सी वो ऐसी थी कि जिसमें लंबाई चौड़ाई बराबर थी, ठीक है। तो ये ताजमहल ही था जिसकी लंबाई और चौड़ाई में ये दोनों बराबर थे, ठीक है। अगर लंबाई भी देखेंगे चौड़ाई देखेंगे तो दोनों तरफ से बराबर ही है। शाहजहाँ ने कोहिनूर हीरा कहाँ लगवाया था? तो मयूर सिंहासन पर लगवाया था, और इसे तख्ते ताउस भी कहते हैं, ये चीज़ भी याद रखना, ठीक है। जो मयूर सिंहासन है इसे क्या कहा जाता था? तो तख्ते ताउस इसे कहा जाता था। और इसे कौन ले गया था? तो सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में फारसी आक्रामक था नादिर शाह, ये ले गया था, ठीक है। लास्ट जो शासक थे मुगल शासक वो थे रंगीला करके, ठीक है। तो भाई इस पे बैठे थे, उसके बाद कौन आया? नादिर शाह आया, उसने भारत पर आक्रमण किया और तख्ते ताउस को ले गया, ठीक है, सत्रह सौ उनतालीस में। अब अगले वीडियो हम लोग औरंगजेब के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। जहांगीर, शाहजहाँ के बारे में अच्छे से पढ़ लेना, फिर मिलेंगे औरंगजेब के साथ और शिवाजी के साथ, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.